विधानसभा से कांग्रेस प्रत्याशी परमिंदर परी आज अंबाला कैंट के बीसी बाजार में स्थित गुरुद्वारा साहिब पहुँचे। यहाँ पर पहुंचकर उन्होंने माथा टेका और आशीर्वाद लिया। इस दौरान उनकी धर्मपत्नी भी उनके साथ मौजूद रही। वहीं मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने रजमन बाजार गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी का मान सम्मान के लिए धन्यवाद किया। तो वहीं आपको बता दें, कांग्रेस द्वारा मैनिफेस्टो जारी होने वाली है, जिसको लेकर परमिंदर परी ने कहा कि कमेटी में मैं भी मैनिफेस्टो कमेटी का मेंबर था और हमने बहुत से सुझाव युवाओं के लिए, बढ़ती बेरोजगारी के लिए, बढ़ती महँगाई के लिए और अम्बाला छावनी में जल भराव की समस्या से निजात पाने के लिए दिए थे और हमें पूरी आशा है कि वो सुझाव हमने मैनिफेस्टो कमेटी के चेयरमैन तक पहुंचाए थे। हमारी बात मानी जाएगी, हमारी बात रखी जाएगी। और इसमें एक अहम मुद्दा जो था, जिसकी लड़ाई जब मैं यूथ कांग्रेस में था तब से लड़ाई लड़ रहा हूँ, अम्बाला का अहम मुद्दा फ्री होल्ड का मुद्दा, जिसकी हमें पूरी उम्मीद थी कि हमारे यहाँ से बहुत आदरणीय, बहुत ही दबंग पूर्व हेल्थ मिनिस्टर एवं पूर्व लोकल बॉडी मिनिस्टर माननीय अनिल विज जी भी रहे। हमें पूरा विश्वास था कि जब उनके पास कार्यकाल था और सबसे पहले अगर वो कोई काम करेंगे तो अम्बाला को फ्री होल्ड करेंगे, लेकिन वो आस आस ही रह गई। वहीं तमाम मुद्दों पर बात करते हुए परमिंदर परी ने क्या कुछ कहा, चलिए आपको सुनाते हैं।
ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੇ ਅੱਜ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਤੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕ ਕੇ ਔਰ ਸਮੁੱਚ ਰਜਨ ਬਾਜ਼ਾਰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ ਨੇ ਅੱਜ ਜੋ ਮਾਨ ਸਨਮਾਨ ਮੈਨੂੰ ਬਖਸ਼ਿਆ ਹੈ, ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ, ਉਸ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮੇਰੇ ਤੇ ਕਿਰਪਾ ਬਣੀ ਰਹੀ, ਮੇਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਤੇ ਕਿਰਪਾ ਬਣੀ ਰਹੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ जो मैनिफेस्टो कुछ समय बाद आएगा, आने जा रहा है, उस मैनिफेस्टो कमेटी का मैं भी एक सदस्य था, मैं मेंबर था। हमने बहुत से सुझाव युवाओं के लिए, जो बढ़ती बेरोज़गारी थी उनके लिए, बढ़ती महँगाई थी उनके लिए, अम्बाला छावनी में आधे घंटे की बरसात में जो जल भराव हो जाता है उसके लिए, टांगरी बाँध के आसपास के एरिया में थोड़ी सी बारिश में जल भराव होता है उसके लिए, और जो जो पोर्टल प्रथा है, जो सरकार ने एक ऐसी प्रथा स्टार्ट की थी जिससे पूरा हरियाणा वासी और विशेष तौर पर अम्बाला वासी जो बहुत परेशानी का सामना करने कर रहे थे, उसके प्रति भी हमने अपने सुझाव दिए थे। हमें पूरी आशा है कि वो सुझाव हमारे उन हरियाणा मैनिफेस्टो कमेटी के चेयरमैन तक हमने पहुँचाए थे। हमारी बात मानी जाएगी, हमारी बात रखी जाएगी। और एक अहम मुद्दा जो था जिसकी लड़ाई जब मैं यूथ कांग्रेस में था तब तक मैं लड़ाई लड़ रहा हूँ। अम्बाला का अहम मुद्दा एक फ्री होल्ड का मुद्दा है, जो हमें पूरी उम्मीद थी। हमारे यहाँ से बहुत ही हमारे आदरणीय, बहुत ही दबंग पूर्व हेल्थ मिनिस्टर एवं पूर्व लोकल बॉडी मिनिस्टर रहे, माननीय अनिल विज जी भी रहे। हमें पूरी विश्वास था पूरा उनके ऊपर कि जब वो उनके पास ये कार्यकाल था कि सबसे पहला अगर वो अपने कलम से कोई काम करेंगे तो अम्बाला को फ्री होल्ड करेंगे, लेकिन वो आस आस ही रह गई। लेकिन मुझे पूरा विश्वास है कि हरियाणा में हम अपनी सरकार बनाने जा रहे हैं, कांग्रेस की सरकार बनाने जा रहे हैं और अम्बाला में भी मेरे को बहुत ही लोगों का प्यार, आभार प्यार दिन पर दिन मिल रहा है। और मैं आपके चैनल के माध्यम से ये बात अपनी अम्बाला वासियों के प्रत्येक घर तक पहुंचाना चाहूँगा कि आप अपने भाई को चुन कर भेजें विधानसभा में। ये वो भाई आपका है, ये वो बेटा आपका है जिन्होंने काफ़ी समय से कांग्रेस पार्टी का दामन पकड़ा और काफ़ी समय से बतौर कार्यकर्ता, बतौर कांग्रेस का सिपाही बनकर, सच्चा सिपाही बनकर कार्य किया।
पर इस बहुत से कार्यकर्ता हैं जो और पार्टियाँ छोड़कर कांग्रेस में आ रहे हैं, उनको किस प्रकार साथ लेकर चलेंगे?
इस काफ़ी लोग पिछले कई चार पाँच, अगर मैं बताऊं कि पिछले चार पाँच दिनों से जो जो हमारा कुनबा बढ़ रहा है, नीलम शर्मा जी हमारे बहुत आदरणीय हैं, वो तहे दिल से अपने पूरे समर्थन से हमारे बीच में आ गई। करण यादव जी हैं, सुधीर जायसवाल जी हैं और मेरे साथ मेरे हर लड़ाई में कंधे से कंधा मिलाकर चलने वाली मेरी धर्मपत्नी निमृत कौर, जिन्होंने भी बहुत दुख देखा, दुख किस प्रकार का देखा। जब कोई राजनीति में आता है तो राजनीति जो है वो सेवा भाव से आना चाहिए। कई लोग राजनीति में सेवा भाव से नहीं, पैसा कमाने आते हैं या कुछ और काम करने आते हैं, कुछ दबंगी दिखाने आते हैं। तो मुझे पूरा विश्वास है मैं और मेरी धर्मपत्नी ये लड़ाई भी जीतेंगे। मेरी धर्मपत्नी हर समय मेरे साथ, हर कष्ट में मेरे साथ, कांग्रेस पार्टी के हर फंक्शन में मेरे साथ कंधे से कंधा मिलाकर चली है। ये अम्बाला की बेटी भी है, अम्बाला की बहू भी है। घर घर प्रचार करने भी जा रहे हैं और बहुत हमारे को समर्थन मिल रहा है। मुझे पूरी आशा है, पूरा विश्वास है, हर वर्कर को साथ लेकर चल रहे हैं। मैं वर्कर भी बोलूँगा, एक कांग्रेस परिवार को भी बोलूँगा, हर परिवार मेरा जो मेरे साथ जुड़ता है वो एक परिवार के रूप में मैं जोड़ता हूँ सबको। और मुझे पूरी आशा है, पूरा विश्वास है कि अम्बाला में हम कांग्रेस का परचम लहराएंगे और आने वाली पाँच तारीख को हमें बहुत भारी बहुमत से अम्बाला वासी विधानसभा पर पहुँचाएंगे। जय हिंद, जय भारत, जय कांग्रेस।